हेलो फ्रेंड्स, neet ug 2024 के लिए इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। एग्जाम को फिर से कराने की मांग हो रही है। neet ug 2024 Supreme court का जो है बड़ा फैसला neet ug एग्जाम को लेकर है। कोर्ट ने NTA को क्या बोला है, क्या neet ug का रिजल्ट दोबारा अनाउंस किया जाएगा या neet ug का एग्जाम ही दोबारा कंडक्ट करवाया जाएगा, क्या है डिसीजन? आज मैं इस वीडियो में ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाली हूँ। आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे का जो प्रोसेस रहेगा neet ug 2024, चाहे वो री नीट को लेकर हो, Supreme court के डिसीजन को लेकर हो, NTA का ऑफिशियल नोटिस, एनएमसी का, या फिर काउंसलिंग को लेकर कोई भी इंफॉर्मेशन हो, आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसलिए कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब देखिए गाइस, neet ug 2024 का जब से एग्जाम हुआ है, एग्जाम के बाद से कंटिन्यू जो है स्टूडेंट्स की मांग उठ रही थी कि री नीट होना चाहिए क्योंकि पेपर लीक हुआ है। लेकिन Supreme court ने उस टाइम पर फाइनली रोक लगा दी थी और बोल दिया था कि रिजल्ट के ऊपर स्टे नहीं लगाया जा सकता। लेकिन रिजल्ट अब आप सब लोगों के सामने है और रिजल्ट आते ही मेरे ध्यान से किसी भी स्टूडेंट को ये कन्फ्यूजन नहीं रहा कि पेपर किस लेवल पर लीक हुआ है, ठीक है, पेपर रिजल्ट में कितनी गड़बड़ हुई है, तो क्या रिजल्ट रिवाइज होना चाहिए या फिर री नीट होना चाहिए। तो देखिए ये गाइज मैंने आज की ही न्यूज ओपन कर दी है। neet ug 2024 Supreme court में कथित पेपर लीक पर नीट परीक्षा दोबारा कराने की मांग को लेकर अब और याचिकाएं जो है दायर हो रही है। संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत दायर रिट याचिका में पेपर लीक के आरोपों के मद्देनजर राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी को फिर से परीक्षा आयोजित करने को निर्द-, का निर्देश देने की मांग की गई। 5 मई को आयोजित परीक्षा की पवित्रता पर संदेह जताते हुए याचिकाकर्ताओं ने परीक्षा रद्द करने की मांग की। याचिका जो है वो 1 जून को दायर की गई थी और 1 जून के बाद neet ug का रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट आते ही कितनी बड़ी समस्याएं जो है न-, neet ug जो स्टूडेंट्स हैं उनके सामने, उनके पेरेंट्स के सामने आ गई है, ये आप सभी को पता है। 1 जून को दायर की गई और इस सप्ताह अवकाश पीठ के समक्ष सूचीबद्ध होने की उम्मीद है। 17 मई को इसी तरह की राहत मांगने वाली अन्य याचिका पर विचार करते हुए Supreme court ने नीट परीक्षा के परिणामों की घोषणा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। ये आप सभी को पता है, जब स्टे हट गई थी तब neet ug का NTA ने रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया और रिजल्ट डिक्लेयर करने के बाद इतनी गड़बड़ियां जो है सामने आई। उस मामले के याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिया कि 5 मई को राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी NTA द्वारा आयोजित परीक्षा में कई तरह की गड़बड़ियां हुई क्योंकि पेपर लीक होने के कई मामले सामने आए थे। लीक की जानकारी उन्हें नहीं मिली।
उन्होंने तर्क दिया कि कथित पेपर लीक अनुच्छेद 14 का उल्लंघन है, क्योंकि इससे कुछ उम्मीदवारों को दूसरों की तुलना में अनुचित लाभ मिला, जिन्होंने निष्पक्ष तरीके से परीक्षा का देने का विकल्प चुना। हालाँकि chief justice of India D Y Chandrachud की अगुवाई वाली पीठ ने उस याचिका पर नोटिस जारी किया और मामले को जुलाई में पोस्ट किया, लेकिन पीठ ने कहा कि अखिल भारतीय आधार पर आयोजित परीक्षाओं के परिणामों परिणामों पर रोक नहीं लगाई जा सकती। अब गाइज अगर देखें Supreme court अब जुलाई में इसका फाइनल डिसीजन लेगी तो काफ़ी जो लंबा प्रोसेस है वो चला जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल स्टूडेंट्स के साथ इनजस्टिस है, ये आप सभी को पता है। neet ug का एग्ज़ाम ही दोबारा से कंडक्ट होना चाहिए एक्चुअल में तो, क्योंकि ये पेपर लीक हुआ है इस वजह से जो स्टूडेंट्स के मार्क्स इतने हैं और रिजल्ट में भी गड़बड़ है, रिजल्ट में भी काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ है। मैथमेटिकली जो कैलकुलेशन है वो सही नहीं दिया है NTA ने, इसलिए रिजल्ट में भी गड़बड़ है, पेपर लीक भी हुआ है। तो पेपर को दोबारा से कंडक्ट करवाया जाना चाहिए और अगर जुलाई में सुनवाई होती है उसके बाद का जो टाइम रहेगा काफ़ी लंबा टाइम खिंच जाएगा और स्टूडेंट्स की जो प्रिपरेशन थी गैस वो भी नहीं मानी जाएगी, क्योंकि जो प्रिपरेशन है वो इतने टाइम से वो भूल जाएँगे, उनको वापस से फिर से तैयारी करने का कम से कम एक महीना तो उनको वापस से रिवाइज़ करने का भी चाहिए होगा और इतना टाइम अगर लगेगा वापस से एग्ज़ाम कंडक्ट होगा फिर रिज़ल्ट निकलेगा तो जो सेशन है वो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी Supreme court का फैसला होना चाहिए। इसके अंदर स्टूडेंट्स आप बहुत कुछ कर सकते हैं, आप अपनी याचिका दायर कर सकते हैं, इतनी सारी याचिका आप डाल सकते हैं, क्योंकि इतने सारे 24 लाख कैंडिडेट जो है वो कम नहीं होते, सब अगर डालेंगे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट जो है आपको मिलेगा, मेहनत करने वाले बच्चे निकल पाएँगे, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, बिना मेहनत वाले जो स्टूडेंट है वो रह पाएँगे। ठीक है, तो इतनी आवाज़ उठाइए, अपनी बुलंद आवाज़ उठाइए और कमेंट्स कीजिए कि आपको क्या चाहिए। आप रिज़ल्ट रिवाइज चाहते हैं या नीट का एग्ज़ाम दोबारा से कंडक्ट करवाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं। ठीक है, अपनी राय ज़रूर डालिए कमेंट बॉक्स में, ट्विटर के ऊपर ट्वीट कीजिएगा, फेसबुक, सोशल मीडिया जहां हो सके वहां पर अपनी आवाज़ को इतना बुलंद कीजिए कि सीधी आपकी आवाज़ गवर्नमेंट तक पहुँचे, Supreme court तक पहुँचे और उसका फाइनल जो है रिजल्ट निकल जाए। ठीक है गाइस, तो ये आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन थी। अपनी राय को ज़रूर से मेंशन कीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।